दूसरी शादी कर रहे 56 के अरबाज खान 21 साल का बेटा बनेगा बाराती, मलाइका से क्यों हुआ था तलाग खान परिवार के लाडले बेटे और सल्मान खान के भाई अरबाज खान आज 24 दिसंबर को दूसरी बार दूलहा बनने जा रहे हैं शादी कर रहे अरबाज खान 56 साल के अरबाज खान अपनी गर्ल्फरेंड शौरा खान संग निकाह करने वाले हैं रिपोर्ट्स की माने तो अरबाज और शौरा खान की शादी एक्टर की छोटी बेहन अरपिता खान के घर पर होगी शादी में सिर्फ दोनों के परिवार वाले और करीबी रिष्टेदार ही शामिल होंगे अरबाज शौरा का निकाह काफी इंटिमेट तरीके से साधी से होगा खान परिवार में शादी की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है भाई सल्मान और सोहेल खान के साथ अरबाज खान के 21 साल के बेटे अरहान भी बाराती बनेंगे बता दें कि शौरा खान संग अरबाज की ये दूसरी शादी है एक्टर की पहली शादी मलाइका अरोडा संग साल 1988 में हुई थी लेकिन शादी के कुछ सालों बाद दोनों के रिष्टे में दूरियां आ गई और फिर साल 2017 में तलाक लेकर दोनों एक दूसरे से हमेशा के लिए अगल हो गए बताया जाता है कि मलाइका को अरबाज की कुछ आदतें पसंद नहीं थी मलाइका ने एक इंटर्व्यू में खुलासा किया था कि अरबाज काफी केरलेस इंसान है दोनों के तलाक की वजह अरजुन कपूर संग मलाइका की नजदीकियां भी बताई जाती है रिपोर्ट्स की माने तो इसी वजह से सल्मान ने अरजुन से बात करना बंद कर दी थी मलाइका संग तलाक के बाद अरबाज खान का दिल एक्ट्रेस और मॉडल जॉर्जिया एंड्रियानी पर आया था हालां कि कुछ सालों तक डेटिंग के बाद दोनों के रिष्टे में भी दरार आ गई और फिर उनका ब्रेक अप हो गया दो नाकाम रिष्टे के बाद अब फाइनली अरबाज खान दूसरी बार अपना घर बसाने जा रहे है अरबाज और शौरा की शादी चर्चा में है अब हर किसी को दुलहन दुलहा की तस्वीरों का इंतजार है